हर सब्जेक्ट में मैं आपको एक सिंपल सी रिवीजन का टेक्निक बताता हूं। आपके जितने टीचर्स हैं वो बहुत अच्छे टीचर्स हैं, आप जिससे पढ़ रहे हो, आप जहां पढ़ रहे हो उन पर ट्रस्ट करिए, वो बहुत अच्छे से पढ़ा रहे हैं। आप उनके नोट्स को मल्टीपल टाइम्स कर डालिए, आप उनके नोट्स को मल्टीपल टाइम्स कर डालिए। आप कोई बुक मत करिए, कोई भी ऑब्जेक्टिव बुक आप मत करिए। इस, इस जगह पर आप कोई भी ऑब्जेक्टिव बुक मत करो, बिल्कुल भी मत करो। आप केवल और केवल नोट्स को 5 बार कर लो। नोट्स को 5 बार करने के बाद में आप न्यू से ओल्ड पीवाईक्यू कर लो, 5 साल के आप पीवाईक्यू कर लो, और जो पीवाईक्यू आया हुआ है उसको अपने नोट्स में अंडरलाइन कर लो। कि जैसे सपोज करो, मान लीजिए रॉल्ट्स लॉ के ऊपर क्वेश्चन आया हुआ है, एक एग्जांपल बता रहा हूं, समझ में आ गया किसके ऊपर, रॉल्ट्स लॉ के ऊपर क्वेश्चन आया हुआ है। मान लीजिए एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट्स के ऊपर क्वेश्चन आया हुआ है, तो आप एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट्स को आप अंडरलाइन कर लो कि यहां से क्वेश्चन आया हुआ है। मान लीजिए फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन से क्वेश्चन आया हुआ है, तो आप उसको सर्कल कर लो और उसके ऊपर लिख लो कि इसमें क्वेश्चन आया हुआ है। तो जब आप वापस अपने नोट्स को रिवाइज करोगे, जब अपने नोट्स को रिवाइज करोगे तो आप देखोगे कि यहां से क्वेश्चन आया हुआ है, इसको मुझे अच्छे से पढ़ना है। पढ़ना सब है लेकिन इसको अच्छे से पढ़ना है। जब आप बार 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 याद रखना, नीट ज्यादा नॉलेज डिमांड करता ही नहीं है। नीट केवल और केवल परफेक्शन को डिमांड करता है। किसको डिमांड करता है? परफेक्शन को डिमांड करता है। आप एक ही आपकी जो नोटबुक है, आपके जो नोट्स हैं उसको 5 बार कर डालो, आपका सिलेक्शन कोई रोक नहीं सकता। मैं बिल्कुल सिंपल सी बात बोल रहा हूं, कोई नहीं रोक सकता। पहले सिलेक्शन जो है वो जस्टिफाई करो, उसके बाद सोचो तुम इंडिया के किसी भी कॉलेज से तुम ग्रेजुएशन कर लो, एमबीबीएस कर लो, कोई फर्क नहीं पड़ना है। इस बात को तुम बहुत अच्छे से समझ लो। तुमको इसके बाद में पीजी के लिए मौके मिलेंगे, तुम वहां पर अच्छे कॉलेज में जा सकते हो। वहां से यदि मान लो अच्छे में नहीं जा पाए तो तुम सुपर स्पेशलाइजेशन में जा सकते हो, और उसके बाद भी यदि नहीं जा पाए तो तुम बहुत अच्छे डॉक्टर बन सकते हो, क्योंकि यहां पर तुम पेशेंट से सीखोगे। तुम किसी भी कॉलेज में चले जाओ, पढ़ना खुद ही होता है। समझ में आ गया? आपके सामने सब कुछ है, आपके पास सब कुछ है, बस केवल और केवल अब आपको पढ़ना है, ये आपके ऊपर डिपेंड करेगा। समझ में आ गया? कोई स्ट्रैटेजी, कोई टेक्निक, कुछ भी याद रखना आपको सिलेक्ट तब तक नहीं करा सकती जब तक आप उसको फॉलो नहीं करते। और इस समय बहुत स्ट्रैटेजीज यूट्यूब पर आएंगी, आप किसी एक को पकड़ लो, आपको जो पर्सन ठीक लगता है, जो टीचर ठीक लगता है, जो भैया दीदी आपको ठीक लगते हैं, आप उसको पकड़ लो और उसको पकड़ने के बाद में जो है आप अपना उसको ब्लाइंडली फॉलो करना शुरू कर दो, खत्म काम। आप अपने गंतव्य तक, आप अपने लक्ष्य तक आप जरूर पहुंच जाओगे। लेकिन आप यदि बार-बार उसको बदलोगे, कभी ये कर लिया, कभी वो कर लिया, कभी ये कर लिया, कभी इसी, किसी और चीज को कर लिया, कभी ये सीरीज देख ली, कभी वो सीरीज देख ली, कभी ये क्लास देख ली, कभी इस बैच से देख लिया, याद रखना मामला गड़बड़ हो जाएगा। समझ में आ गया? क्या हो जाएगा? मामला गड़बड़ हो जाएगा।